मेरा तो मानना है कि इस घटना से एक सीख लेते हुए सरकार को नई पहल करनी चाहिए। जैसे देखिए, हमारे देश में एनसीईआरटी कमेटी है, कितनी अच्छी किताब लिखी है। उस किताब के बारे में मैं हमेशा चर्चा करता हूँ। पुरानी सरकार या अभी वर्तमान सरकार, सबका प्रयास है अच्छी किताब सामने आई। क्या हमारे देश में ऐसे बहुत सारे गवर्नमेंट के टीचर्स हैं, प्रोफेसर्स हैं, कुछ प्राइवेट लोग हैं जो इंटरेस्टेड है, मिलके कमेटी बना के क्या एक बहुत बृहत ऑनलाइन क्लासेस का निर्माण नहीं किया जा सकता है? ज़रूर किया जा सकता है। तो अगर मान लिया जाए कि बहुत बढ़िया ऑनलाइन क्लास किया जाए और गवर्नमेंट उसको फ्री में रखती है, जैसे एनसीईआरटी की किताब आपको फ्री में मिलती है इंटरनेट पर, उसी तरह से अगर फ्री में रखती तो 90% समस्या का यहीं पर समाधान हो जाएगा। और एक बात हम और कहना चाहेंगे, एक दावा करना चाहेंगे, पता नहीं ये सत्य हो भी नहीं हो सकता या नहीं, पता नहीं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि यार अच्छा ऑनलाइन क्लास की शुरुआत की जाए, कोशिश की जाए, तो आने वाले भविष्य में 90% कोचिंग अगले 10 साल में बंद हो जाएंगे। क्योंकि अभी जितने ऑनलाइन क्लासेस में प्रयोग हुए हैं वो लगभग 1% है, 99% बाकी है। सरकार एक बड़ी व्यवस्था है, उनके पास पैसे हैं, रिसोर्सेज है, चाहे तो बड़ा कुछ कर सकते हैं। हम लोग जैसे लोग भी निःशुल्क मदद करने के लिए तैयार हैं। अगर आईआईटी की कोचिंग की तैयारी करती है सरकार ऑनलाइन, हम लोग तैयार हैं। जो UPSC के एक्सपर्ट हैं वो उनको तैयार होना चाहिए। और मेरी सरकार से ही गुजारिश है, अपील है, स्टेट गवर्नमेंट हो, भारत सरकार हो, मिलजुल कर ऐसे प्रयास करने चाहिए। देखिए, एक शिक्षक का भी परिवार होता है, उनको भी दाल रोटी की ज़रूरत होती है, एक अच्छी ज़िंदगी की ज़रूरत होती है, पैसे की ज़रूरत हर इंसान को। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि इसको एक विकृत व्यवसाय का रूप दे दिया जाए, ज़रूरत से ज़्यादा बच्चों को एक साथ बैठाया जाए, मोटी फीस वसूली जाए, बच्चा अपने आखिरी कट्ठा ज़मीन बेच के गांव से यहाँ आ जाए और उसके बाद उसको कुछ भी उस पर ध्यान नहीं दिया जाए, तो ये दुर्भाग्यपूर्ण हालात है। तो मैं तमाम शिक्षकों से, कोचिंग संचालकों से ये निवेदन करना चाहता हूँ कि कभी भी शिक्षा को व्यवसाय का रूप न दे। ये एक नोवेल कॉज है, इसको आगे बढ़ाते रहें। अब हमारे साथ देखिए कि करीब 2 दशक से ज़्यादा हो गए मैं बच्चों को पढ़ाते आ रहा हूँ। हमारे पास भी बहुत सारे इन्वेस्टर आते होंगे, मुझे भी बहुत सारे फ्रेंचाइजी खोलने के लिए ऑफर मिलते होंगे, लेकिन हमने सोचा कि नहीं, एक स्कूल का निर्माण किया जाए जो क्लास 6 से 12 तक होगा, जो बच्चे निर्धन होंगे वो आए और स्कूल से अच्छा कुछ करके जाए। तो सोच ऐसी होनी चाहिए कि बच्चों के ज़िंदगी में मैं क्या तब्दीलियां ला रहा हूँ, मैं कितना पैसा कमा रहा हूँ, ये नहीं होनी चाहिए। अब देखिए, आप कोचिंग सेंटर में एक मार्केटिंग टीम होती है, जब आते हैं स्टूडेंट उनको क्लाइंट करके आपस में लोग बात करती है, हमारे लिए और देश के लिए दुर्भाग्यपूर्ण है। तो कहने का मेरा मकसद है कि ये एक नोबेल कॉज है, पढ़ना पढ़ाना, इसको व्यवसाय से दूर रहना बहुत जरूरी है। हमारा मानना है कि केंद्र सरकार के तरफ से और राज्य सरकार के तरफ से, दोनों के तरफ से या तो मिलकर बगैर राजनीति किए या तो अलग-अलग, जहां पर ढेर सारे कोचिंग है वहां पर एक सेंटर्स बनाने चाहिए और जो छात्रों की समस्या है उसे सुनी जाए और उस पर कार्रवाई हो। अगर कोई बोलता है कि बेसमेंट पर कहीं क्लास चल रहा है तो उस पर त्वरित कार्रवाई करके उसको रोका जाए और फाइन किया जाए। कोई बोल रहा है कि बच्चा मैं पूरी फीस दे दिया, पढ़ाई समझ में नहीं आ रही है, मेरे चार ही दिन हुए फी दिए हुए, मैं वापस जाना चाहता हूँ, तो उस कमेटी का काम है कि फीस को वापस कराए। बहुत सारा बच्चा है जो बोलता है दो महीने में स्टार टीचर आए, फिर उसके बाद गायब हो गए, फिर कोई भी नहीं आ रहा है, नॉर्मल टीचर से पढ़ाया जाता है। ऐसी स्थिति में भी कमेटी का दायित्व होना चाहिए कि उनकी समस्याओं का समाधान किया जाए, कोचिंग संचालकों से बात की जाए। तो जब तक कमेटी नहीं बनेगी, औचक निरीक्षण नहीं होते रहेगा, तब तक ऐसी समस्याओं का समाधान खोलना बड़ा मुश्किल।